नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका, मैं हूँ आपके साथ प्रेणा मिश्रा और आज हमारी साथ पेशकश में हम बात चीत करने वाले हैं, दर्शकों को भी आशिरवात दिलवाने वाले हैं जगत गुरु स्वामी राम भद्राचार्या जी से तो चलिए स्वागत करते हैं और सबसे पहले गुरु जी आपको मेरा प्रणाम और जी मध्यप्रदेश अतीजकर परिवार की ओर से उनके दर्शकों की ओर से भी आपको प्रणाम। मैं स्वाइम जगत गुरु राम मत्राचारी बोज रहा हूं। दर्शन होते हैं तो 75 बस इतनी मस्ती मेरी कैसे बिटते हैं। दिखते कैसे हैं जरा उनके स्वरूप का बढ़न कर दिखते हैं। नेली बरन के, आसमानी बरन के, मधर मधर मुष्क राते हुए, उगड़े हुए कपोल, घुगराले भाल, पीताम बैन, मौक्तिक माला, दस्रेजी के यहां घुटनों से चलते हुए, प्यारे प्यारे। निश्यत रूप से, बहुत खुब, तो दर्शक भी जान गए होंगे, कि उनके प्रभुष्री राम कैसे दिखते हैं, क्योंकि जैसे ही स्वामी राम भद्राचारिया जी का जैसे ही नाम कोई सुनता है, तो धर्म, आध्यात्म, सनातन सभी से जोड़ लिया जाता है, इस च अंतर क्या होता है, मैं आप से समझना जाहूंगे, जैसे दिखते हैं, क्यों क्यों से जोड़ा जाता है, और धर्म को तो लोग प्रलोग दोनों से. पिरम कारियों को निश्ठा पूर्वत मिर्वान करना है सबसे बड़ा जातंगी, निशत रूप से बिल्कुल और आध्यात्मिक्ता जो कि हम हमारे निजी दिन चर्या में करते हुए आ रहे हैं भगवान की भक्ती भगवान के भक्ती में लीन हुना गुरुजी एक और सवाल है मेरा एक बात आजकल जोर शोर से देश की राज़ीती में उठ रही है वो क्या ये मांगने उठनी चाहिए कि राश्च्र सनातनी हो हिंदू राश्ट नहीं है जैमिनी साखा में शिंदवा को हिंदवा ये कहा जाता है हिंदू राश्ट की मांग पर रामभद्राचार्या जी कि क्या विचार है है कि मेरे पचाहते हैं हिंदू राश्ट होना चाहिए जब मुश्रिम राश्ट हो सकता है और होगा थोड़ी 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 प्रिस्चा करने पड़ेगी होगा आज इस देश में यह मांग बहुत जोर शोर से उठ रही है ना केवल मध्यप्रदेश शतीज़कर बलकि देश के अलगला कुनों से खास्तोर पर भगवान श्री राम की जन्मस्थली आयुद्या एक और हम हिंदू राश्र की मांग कर रहे हैं गुरुजी दूसरी और हम एक और चीज़ अपने हाथ से खोते जा रहे हैं वह भारतिय संस्कृति उसको बचाने के लिए कोई उपाए हैं क्या इसका उपाइद हम करी रहे हैं मेरी कठाए होती है हजारों के संक्या मुझे संस्कृत को अपनाते हैं मेरे बक्तम से तो मैं सभी बक्ताओं से कहूँगा भारती संस्कृत को पढ़ना चाहिए और पढ़कर ही अपना बक्तम प्रस्तित करना चाहिए बिल्कुल यह कठा से आदा है मुझे गुरुजी आपका सबसे पहले तो बहुत-बहुत धन्यवाद क्योंकि आपने एकदम लंबे समय से आ देकर आज हम चर्चा आपसे कर रहे हैं इससे चाहूंगी गुरुजी एक भजन भगवान श्री राम के लिए आपकी और से कि एक पज़क्या सुलना चाहती है जी कि मैं तो कहूंगा कि मंगल भवन अमंगल हारी द्रवव सुदक्ष रेत अजीर बिहारी सत्यसद पलक शुतिशेतू राम जनम जग मंगल हेतू द्रवां पर भगवान श्री राम की फक्रो को चॉत पाई है क्यार्षद्य कि चौपाई है क्या जो कि हम दर्शकों को सुना सके सुट्ष शुकागि छिजटभां सब्सक्राइब और एक और सवाल है मेरा क्योंकि आज देश आधुनिक्ता की और बहुत तेजी से बढ़ रहा है हम खुद भी कई तरह के प्रयास कर रहे हैं चाहे हम AI की बात करने डिजिटल इंडिया की बात करने और दूसरी और है हमारी संस्कृति इन दोनों का तालमेल कैसे बना सकते हैं जो लोग प्राचीनिता का नभीनिता से समन्य कर रही तो संस्कृति है अच्छी बातों को समसे ले लेना तो सर्वत अच्छी बात में चाहिए लेना चाहिए लेकिन हमें इस बात का अंतर मालूम होना चाहिए कि अच्छा क्या है बुरा क्या है जिस पर हमारी आत्मा प्रसंता से समर्थन कर दे वही अच्छा है जिसका हमारा मन वरष करें वहीं बुरा है ऐसा बात से मेरे को एक और बात याद आई कि आम तोर पर बात कर रहे होते हैं हमें लगता है कि हम जो कर रहे हैं वो ठीक है वो तरह dov कोई किसी की आत्मा बुरे कर्म का समर्शन नहीं करती बहुत महत्वपूर्ण बात है और इसके साथ एक और सवाल होगा मेरा हम जीवन जी रहे हैं लेकिन कभी-कभी लोग उद्देश हीन हो जाते हैं उसके चलते कई की तरह के कदम भी उठा लेते हैं लेकिन जीवन का मूल उद्देश है क्या राम भद्राचारे जी किस तरह से सोचते हैं इसे मैं आप से समझना चाहूंगी जीवन का मूल उद्देश है मुक्स मुक्स से कहो राम तन से करो काम तो ये इसलिए गीता जूके आठमे अध्या के साथे श्रूब भगवाय प्रशने कहा तस्मात सरवेशु कालेशु मामर्शुमर्ग इंद्श्युश्य। मन से मेरा शमन करो और तन से रहन करो स्वामी जी आपका नाम है रामभद्राचार्या नाम में रां और मैं कथा आपकी मैंने भी सुनी हैं गर्गवान श्री कृष्न के जीवन जीवन का तो आप उलेग कर रहे थे कहा जाता है विष्णु के ही अवतार है राम bhi, विष्णु के ही अवतार है कृष्ण भी लेकिन दोनों के जीवन काल में, जीवन जीने के तरीके में और दोनों के उद्देश में बहुत फर्ख था आप क्या फर्ख समझपाने? पूरा अंतर यह है श्री कृष्णी की कथा के सुननी चाहिए उस्रावनी यह है अनुकरनी नहीं है राम जी की कथा सुननी भी चाहिए और जीवन में उतालने का प्रयास भी करने चाहिए आज वर्तमान की अगर मैं बात करूँ हमारे जीवन में कौन सी ऐसी चुनौतियां है गुरुजी जो कि आप समझ पा रहे हैं और आम प्राणी को उन चुनौतियों का सामना कैसे करना है जीवन का प्रतेक्शन चुनौति से भरा हुआ है तो मुसे यही रखता है कि प्रतेक्शन हमारा चुनौति से भरा हुआ है और चुनौतियों का सामना वही कर सकता है जिसके जीवन में भगवान प्रशने होता है जिसके जीवन में भगवान का अजुराग होता है जिसके ज स्वामी रामभद्राचार्या जी ने एक रामाइण आपने खुद लिखी है जिसमें की तुलसी दास जी की रामचरित मानस से कुछ चीजों को संशोधित करकर वो रामाइण लिखी गई है नहीं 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 लिखी है मुझे दुखिस बात कहा कि मीडिया वाले लोग Support क्या सब्सक्राइण से मारिक पार्ठ को लिखे लेना की है फोरानी करने देलिया और मैंने पुराने पर दिया संव्के दिखें प्हाट आजि दूखिसWow कंप्यों मुकुद्मार्जीट मुकूद्म स्थे लिजह का कुद्ट प्ट्ट है चंब हैसे हैं कैसे हमकों को सब्स प्रामाइड को पढ़ा है जो स्वामी राम भद्राचार्या जी ने लिखी है अला कि मैंने पूरी तरह से वह रामाइड नहीं पढ़ी है लेकिन मैंने कुछ आदा है कि आज नंश्दीक है और एक बहुत ही मन में बहुत सवाल है कि इस बार 31 को भी लोग बोल रहें की दीपावली है वह कॉम सा मुहूरत है जबकि लोग असल में दीपावली की पूजा कर सकते हैं तो करी है 31 को दीपावली मनाई जा सकती है और क्योंकि अभी हम कोट की बात करें ते राम भद्राचारे जी मुझे आदे कि आपने भगवान श्री राम कब जन्म लिये थे कहां जन्म लिये थे उसकी आपने उसको समय के साथ उसका उलेक किया था वो समय क्या है मैं चाहूंगे हमारे द तो मेंस के मेंस के मेंस के सुर्य मकर के मंगल तुरा के सनी करक के देश्पती और मेन के सुक्र जब होते तब राम जी का जन्म मारा जब आए बिल्पल और राम कहते हैं कि मानफ के कड़-कड में बसते हैं अंदर राम हैं हमारे बाहर राम है चित्रकूट में अगर कोई जाय तो चित्रकूट में तो पूरा माहौल भक्ति मैं और राम में नजर आता है चित्रकूट कभी छोड़ते ही नहीं बहुत ही पावन भूमी है यह स्विकार करती है हाल ही में चित्रकूट स्याय गुरूजी और मुझे आपसे मिलने का सौभाग्य नहीं मिल पाए मुझे उसका दुख भी है लेकिन अगली बार आउंगे जी अरे अपने बेची को फिर हम गुलाएंगे आशिरवाद आपका एक और सवाल है मेरा क्योंकि मध्य प्रदेश को कहा जाता है भगवान श्री राम की भूमी है चित्रकूट के साथ-साथ और्चा भी एक सान है मध्य प्रदेश में जहां पर भगवान श्री राम दिन भर वास करते हैं आयुद्या रात् अब यहां प्रदेश में लुट्वान श्री राम आम जीवन को सबसे बड़ी सीख क्या देते हैं आप क्या समझ पाते हैं मर्यादा मर्यादा जीवन में मर्यादा और इसी के साथ मुझे लगता है प्राण जाये पर वचलन न जाए हलाकि आजका लिए संभव नहीं है गु कि स्वामी राम भद्राचार्या जी भगवान स्री राम की भक्ति में एक और भजन का दें कि अब जो गाहे का समय में तर्दू चुका हूं पर इतना जान देजिए ओर घुबीर सरिश संसारा शीलसने निवाहन हारा जै जै प्रणा बहुत शुक्रिया स्वामी जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बादचीप के लिए तो ये थे हमारे साथ जगत गुरू स्वामी राम भद्राचार्या जी भगवान श्री राम का वर्णन करते हुए भगवान श्री राम की भक्ती में लीन स्वामी राम भद्राचार्या जी लोगों को यही उपदेश देते हुए कि हमें हमारी मर्यादा कभी नहीं भूलनी है क क्योंकि मर्यादा पुरुशोत्तम राम के हम अन्याई हैं।